नमस्कार, स्वागत है आपका The India Top में। मैं हूं आपके साथ विशाल यादव। आज हम पहुंचे हैं महंगाई को लेकर के JDU के प्रवक्ता के पास, क्योंकि महंगाई ऐसा मुद्दा है पूरे देश में, इसकी चर्चा हो रही है। अब बिहार की राजनीति भी इसको लेकर के गरमा रही है। आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी हैं, उन्होंने महंगाई को कहा है, ट्वीट किया, उन्होंने कहा है कि पहले महंगाई डाइन हुआ करती थी, लेकिन अब बुआ होती जा रही है। वहीं तेजस्वी नेता प्रतिपक्ष हैं, उन्होंने भी कहा है कि महंगाई अब धीरे धीरे बुआ बनती जा रही है। तो हम बात करेंगे nikhil mandal जी से, जो JDU के प्रवक्ता हैं। निखिल जी, अब सत्ता पक्ष में बिहार में है, महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है। आप भी, आपको पता होगा गैस कि, कितना महंगा हो गया, सरसों तेल कितना महंगा हो गया, खाद्य पदार्थ लगातार महंगा होते जा रहे हैं।
देखिए, निश्चित रूप से महंगाई एक मुद्दा है और उस मुद्दे को कोई इनकार नहीं करता, चाहे वो पक्ष हो या विपक्ष हो। लेकिन इसके साथ साथ एक जानकारी सभी को है, ना सिर्फ प्रदेश, देश, विदेश, सभी ने पिछले डेढ़ दो साल से corona महामारी को झेला है, जिससे पूरे दुनिया की अर्थव्यवस्था बिगड़ गई है। ये एक सच्चाई है और इसकी चिंता आपको ऑन रिकॉर्ड हमारे मुख्यमंत्री जी ने कई दफ़े कहा है और सब पार्टी के लोग से लेकर के सरकार भी है, प्रयत्न कर रही है कि किस तरह इस महंगाई को नियंत्रण में हम लोग रखें। निश्चित रूप से एक मुख्य मुद्दा तेल है, तेल को लेकर के है, जो कि इंटरनेशनल मार्केट के तहत वो तय होता है। एक वो मुख्य मुद्दा है कि अगर आपके डीजल के दाम भागेंगे, बढ़ेंगे तो निश्चित रूप से उसके तहत बहुत से जुड़े हुए चीज़ के दाम भी बढ़ेंगे। लेकिन तमाम चीज़ों के बावजूद ये हम मानते हुए कि महंगाई एक मुद्दा है और राहत मिलनी चाहिए, लगातार प्रयास कर रहे हैं और इसके जल्द ही सकारात्मक प्रयास के परिणाम भी आएंगे।
अब बिहार में सत्ता पक्ष में है, आपको बता दें कि एनडीए सरकार जब आ रही थी, सेंट्रल में हो या फिर अब प्रदेश में हो, तो उन्होंने कहा था बहुत हुआ महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। सबको योजना योजना के तहत गैस सिलेंडर भी दिया गया था, लेकिन अब गैस सिलेंडर कैसे इस्तेमाल करें? हज़ार रुपये गैस होता जा रहा है। जो गरीब है, जो डेली चार सौ रुपया तीन सौ रुपया डेली कमाते हैं, आपको पता ही होगा, लेकिन वो अब गैस जो खपत होगा उसका हज़ार रुपया हो रहा है, महंगाई इतनी बढ़ती जा रही है। आप सत्ता पक्ष में हैं, आपके गठबंधन में है बीजेपी, दबाव बनाने की कोशिश करेंगे महंगाई को लेकर के कि नहीं?
नहीं, देखिए, दबाव की बात नहीं है। सत्ता पक्ष में रहना एक अलग बात है। आम नागरिक ही सत्ता पक्ष में ही रहता है, विपक्ष में ही रहता है। और ऐसा नहीं है कि सत्ता पक्ष के लोगों को महंगाई की मार नहीं है। मैंने स्पष्ट रूप से कहा कि ये हमने स्पष्ट रूप से माना है और हम सार्वजनिक रूप से भी एडमिट करते हैं कि ये समस्या है, लेकिन सभी को समझना पड़ेगा कि समस्या इस तरह से क्यों बढ़ा है। आप पूरे वर्ल्ड वाइज अगर जाइएगा तो ऐसी स्थिति है कि सभी जगह रेवेन्यू की कमी आई है, सभी गवर्नमेंट कहीं ना कहीं इस वजह से जूझ रहे हैं। इसको लेकर के ये समस्या है, लेकिन ये परमानेंट समस्या नहीं है, ये टेम्पोररी समस्या है। उसको लेकर के चीज़ें को सकारात्मक तरीके से उस पर पहल की जा रही है कि कैसे इसे कंट्रोल की जाए। पहली बात। दूसरी बात कि मैंने स्पष्ट रूप से कहा, आपने जो सिलेंडर की बात कही तो वही तो कह रहा हूँ कि क्रूड ऑयल से जुड़े इन तमाम मामले में जैसे ही इंटरनेशनल मार्केट में दाम बढ़ेंगे तो इन तमाम चीज़ों पे फर्क पड़ेगा ही, लेकिन निश्चित रूप से इसके भी कंट्रोल करने की पहल की जा चुकी है और पहले भी मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी ने भी चिंता जाहिर कर चुके हैं।
आपने कहा कि इंटरनेशनल मार्केट में जब क्रूड ऑयल की दाम बढ़ेगी तो निश्चित तौर पे पूरे प्रदेश देश में क्रूड ऑयल के जो पेट्रोल डीजल है उसके दाम बढ़ेंगे। कई बार ऐसा देखने को मिला है कि क्रूड ऑयल के इंटरनेशनल मार्केट में दाम माइनस में चले गए, फिर भी भारत में इसका कोई असर देखने को नहीं मिला है।
देखिए, हम मैं आपके इतना बड़ा अर्थशास्त्री तो हूँ नहीं और ना मुझे इतना नॉलेज है। मैं बेसिक चीज़ यही जानता हूँ कि जब जब तेल का दाम बढ़ता है उसी के तहत रेवेन्यू टैक्स भी बढ़ते हैं और गवर्नमेंट पे अतिरिक्त भार पड़ता है और उसके तहत बहुत तरह की चीज़ों और महँगी हो जाती है। इसके अलावा मैंने स्पष्ट रूप से कहा, जहाँ तक सरकार को लेकर के आप बोल रहे हैं, सरकार ने इस समस्या को लेते हुए बहुत ही गंभीरता से मुख्यमंत्री जी ने भी, प्रधानमंत्री जी ने भी चिंता जाहिर की है। लेकिन आप पचास बार पूछिए या दस बार पूछिए, समस्या ये उत्पन्न हुई है वो महामारी के कारण हुई है, corona महामारी के कारण हुई है, और ना कोई अपना प्रदेश ना देश, पूरा विदेश, सब जगह इस महामारी से सब त्रस्त है। इसको लेकर के सभी को मानना पड़ेगा और थोड़ा बहुत सहयोग सबको करना पड़ेगा।
विपक्षी दल लगातार इसको लेकर के हंगामा कर रही है और कहा जा रहा है कि कुछ दिनों में राजद फिर सड़क पर उतरने वाली है, आंदोलन करने वाली है। कैसे किस तरह से रणनीति बना रहे हैं उनको डिकोड करने के लिए?
देखिए, बहुत बहुत बधाई है अगर वो लोग सड़क पे उतर रहे हैं। अभी तक ट्विटर पे ही थे, तो ट्विटर से अगर सड़क पे उतरेंगे तेजस्वी जी या विपक्ष के लोग तो मैं बधाई दूंगा। विपक्ष का काम है मुद्दे को लेकर सड़क पे उतरना। अक्सर वो लोग ट्वीट पे ही दिखते हैं और फोटो कॉपी फोटो राजनीति ही करते हैं। तो निश्चित रूप से अगर उतरते हैं और सकारात्मक मुद्दे को लेकर उतरते हैं तो बधाई के पात्र हैं, और वो उतरेंगे तो हम सभी सवाल का जवाब भी देंगे।
निखिल जी, एक बात बताएं कि जिस तरह से राष्ट्र परिषद की बैठक में ये कहा गया कि उत्तर प्रदेश चुनाव में लड़ेंगे विधानसभा में, लेकिन वहाँ पे चेहरा कौन होगा? नीतीश कुमार चेहरा होंगे आपके तरफ से या फिर एनडीए में रहेंगे तो योगी आदित्यनाथ चेहरा रहे, क्योंकि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं और वहाँ के और बीजेपी उनको प्रोजेक्ट करती है। आप लोग एनडीए में रहेंगे, नीतीश कुमार का चेहरा सामने रखेंगे या फिर योगी आदित्यनाथ का चेहरा सामने रखेंगे?
देखिए, जितनी चीज़ें हुई उसको लेके प्रेस ब्रीफ हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी जी ने रखा, आप सबके सामने रखा। इसके अतिरिक्त जो भी जानकारी आपको लेनी है राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी से, से लीजिए। ये मेरे अधिकार क्षेत्र का बाहर का सवाल है कि कब क्या होना है, ये शीर्ष नेतृत्व तय करने वाले लोग हैं, उनसे पूछिए, वो बेहतर बताएंगे।
अब छात्रों के मुद्दों को लेकर लगातार बीएसएससी के छात्र हैं जो हंगामा कर रहे हैं कर्मचारी चयन आयोग के बाहर। उनका कहना है कि आठ साल से हमारा मामला लंबित है लेकिन सुनवाई कुछ नहीं हो रहा है।
देखिए, सरकार हल्ला हंगामा या धरना प्रदर्शन से कुछ नहीं होता है। एक उपयुक्त प्लेटफॉर्म होता है किसी भी चीज़ का, वहाँ अपनी बात को रखा जाता है। सरकार के नेतृत्व में जब चीज़ें संज्ञान में आती है तो निश्चित रूप से उसका समाधान होता है। ऐसा ये पहली बार नहीं है, बहुत से इस तरह के समस्या आए और उसको लेके लोग आए, उचित प्लेटफॉर्म पे जब समस्या आए तो उसका निदान भी हुआ। हाँ, कई बार ये ज़रूर है, मैं आपके तहत ये कह सकता हूँ कि कई बार कुछ चीज़ों में देरी होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि समस्या है तो उसका समाधान नहीं है, वो समाधान होगा ही।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ बात करने के लिए nikhil mandal जी थे, जो कि JDU के प्रवक्ता है। उनका साफ तौर पे कहना है कि जिस तरह से पूरे देश में महंगाई बढ़ रही है, हमारी भी नज़र में है और जल्दी ही हम इस पर कुछ न कुछ विचार करेंगे। और जिस तरह से लगातार प्रधानमंत्री जैसे नीतीश कुमार जो कि मुख्यमंत्री हैं बिहार के, उन्होंने बात किया है और ख़ास करके छात्रों के मुद्दे पर उन्होंने कहा कि जल्दी ही इस पर कुछ न कुछ निर्णय लिया जाएगा। आप देख रहे हैं The India Top. धन्यवाद।